NAMASTE DOSTO, आज मैं बनाने वाली हूँ Farali Chivda. Farali Chivda बनाना बहुत ही आसान है, घर पे हम बड़ी आसान तरीके से बना सकते हैं। इसके लिए मैंने बटाटे का यानी आलू का किस ले लिया है, बाज़ार में बड़ी आसानी से हमें मिल जाता है। एक कटोरी मैंने ले लिया है और उसी माप से आधी कटोरी हम मूंगफली के दाने ले लेंगे। इसके बाद मैंने वन फोर्थ टेबल स्पून नींबू का सत्व लिया है, यानी साइट्रिक एसिड है ये। देखिए इस तरीके से बाज़ार में मिल जाता है, इसको मैंने पाउडर बना के ले लिया है। अब एक चम्मच हम लाल मिर्च पाउडर ले लेंगे, एक चम्मच हम नमक ले लेंगे। उसके बाद में मैंने तीन टेबल स्पून यहाँ पे तीन चम्मच मैंने चीनी ली है, उसका उसका मैंने पाउडर यहाँ पे बना लिया है। और तेल हमें लगेगा तलने के लिए। मैंने गैस पे कढ़ाई रख दी फ्रेंड्स और तेल तप चुका है। तेल अच्छी तरीके से तपना चाहिए और तपने के बाद हमें कीस जो है आलू का हम इसमें डालेंगे। आज तेल अच्छा तल तप गया तो उसके बाद में फ्रेंड्स हम आँच जो है मीडियम कर देंगे और ये कीस डाल देंगे। देखिए इस तरीके से झट से फिर वो फूल के ऊपर आ जाता है और वो आलू की जो कीस है बड़े अच्छे क्रिप्सी हो जाते हैं। बस ऐसा ही हम पूरे इसको करते जाएंगे, पूरा इसे हम हम तल लेंगे। ज़्यादा देर इसे हमें रखना नहीं है, गोल्डन ब्राउन होने तक ही हमें इसे ऐसे इस तरीके से हमें इसे तल के लेना है। देखिए इस तरीके से सारा की सब मैं तल के ले लूँगी। मीडियम आंच पे फ्रेंड्स ये अच्छी तरीके से तले नहीं जाएंगे, इसलिए जो फ्लेम है वो हमें पहले तेज करनी है, उसके बाद में मीडियम करके हमें ये आलू का किस डालना है। बस ऐसा ही हमें हर टाइम करते जाना है। अब जो मूंगफली है फ्रेंड्स आधी कटोरी मैंने लिए थे, अब मैं उसे भी तल लूँगी। देखिए ये तलने के टाइम भी आँच मैंने मीडियम कर ली है, ज़्यादा फास्ट आँच पर ये अच्छी तरीके से नहीं तले जाएगी अंदर तक। ज़्यादा तली गई तो ये खाने में अच्छी नहीं लगेगी। ज़्यादा डार्क हमें इसे करनी नहीं है, इसे सरीखा हमें हिलाता रह हिलाते रहना है। देखिए इस कलर तक ये आ जाना चाहिए। अब हम इसके ऊपर ये डाल देंगे। ये बनाना बहुत ही आसान है फ्रेंड्स। इसके बाद में मैं इसमें एक चम्मच नमक डाल दूँगी। ये जब गर्म रहता है तभी हम सब हमें ये प्रोसीजर करनी पड़ती है। ये देखिए नींबू सत्व मैंने लिया है, ये हाथ से फैलाते हुए मैं इस तरीके से डाल दूँगी और ये एक चम्मच मिर्च पाउडर मैं डाल दूँगी। और जो हमने चीनी ली थी तीन टेबलस्पून, इसको मैंने पीस लिया था, अब वो भी हम इसमें डाल देंगे और ये अच्छे तरीके से हम मिला लेंगे। आप चाहो तो इसमें ड्राई फ्रूट्स भी तलकर डाल सकते हो। ये खाने में बहुत ही अच्छा लगता है और आसानी से घर पे बन जाता है। देखिए फ्रेंड्स अच्छा बन चुका है ये। अब इस तरीके से बनाइए।
आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताइए और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you.